Hello everyone. Today we are going to start the first chapter of the political science of the class 10th. हमारी कक्षा दस का जो प्रथम चैप्टर है वो है डेमोक्रेसी। तो आज अपन डेमोक्रेसी के बारे में पढ़ेंगे। डेमोक्रेसी मीन्स लोकतंत्र, प्रजातंत्र या जनतंत्र। Democracy is the English word which come from the two Greek word of the demos and kratia. Demos means crowd and kratia means power. So democracy means the power of the public. प्रजातंत्र सरकार का वह रूप होता है जिसके अंदर जन, जनता जो है वो अपने शासक को चुनती है। जनता को ही अधिकार होता है कि वो अपने शासक को चुने और यदि वह शासक जनता की इच्छा के अनुसार कार्य नहीं कर रहा है तो जनता उसको उसके पद से हटा भी सकती है। तो प्रजातंत्र जो होता है वो सरकार का सर्वोत्तम रूप माना जाता है, क्योंकि प्रजातंत्र के अंदर ऑल जो डिसीजन होते हैं वो सारे के सारे डिसीजन वो जनता के द्वारा लिए जाते हैं। और प्रजातांत्रिक जो सरकार होती है, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है, वह प्रजा की इच्छा के अनुसार ही कार्य करती है। यदि कोई भी प्रजातांत्रिक रूलर यदि वह जनता के अनुसार कार्य नहीं कर रहा है तो प्रजा को उसको उसके पद से हटाने का पूरा अधिकार होता है। So all the powers of the government are vested in the hand of the public. So प्रजातंत्र का मतलब होता है पावर ऑफ द पब्लिक. प्रजातंत्र के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए हमें सबसे पहले प्रजातंत्र के विभिन्न रूपों के बारे में समझना होगा। तो आइए हम सबसे पहले प्रजातंत्र के विभिन्न रूपों के बारे में पढ़ते हैं। प्रजातंत्र का अर्थ समझने के बाद अब हम प्रजातंत्र के विभिन्न रूपों के बारे में अध्ययन करेंगे। प्रजातंत्र के फोर रूप है। फर्स्ट है पॉलिटिकल डेमोक्रेसी, सेकंड है सोशल डेमोक्रेसी, थर्ड है इकोनॉमिक डेमोक्रेसी और फोर्थ है मोरल डेमोक्रेसी या इथिकल डेमोक्रेसी। पॉलिटिकल डेमोक्रेसी जो होती है उसके टू टाइप्स होते हैं। फर्स्ट है democracy in the form of type of a state and second है democracy in the form of the type of rule. सबसे पहले हम टाइप ऑफ स्टेट के बारे में पढ़ेंगे। टाइप ऑफ स्टेट में क्या होता है कि all the authorities and all the powers are lies in the hand of the people. It means प्रजातंत्र के अंदर शासक को चुनने का, शासक के ऊपर नियंत्रण रखने का और यदि वो सही कार्य नहीं करे तो उसको उसके पद से डिसमिस करने का जो अधिकार होता है वो जनता के हाथों में होता है। इसका मतलब ये हो गया कि जो टाइप ऑफ़ स्टेट है, इसके अंदर जितनी भी जो सरकार की जो शक्तियाँ होती है, वो सारी की सारी जनता के हाथों में निहित होती है। इसका सेकंड रूप है democratic democratic government. It means type of rule. हमारी जो प्रजातांत्रिक सरकार होती है, जो शासन करती है, जो भी कार्य करती है, उस वो कार्य को करने के कुछ ना कुछ उसके जो नियम होते हैं, कानून होते हैं और सरकार को अपने सारे के सारे कार्य उन्हीं नियमों के और उन्हीं कानून के आधार पर करने होते हैं। इसलिए हमारी जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है, उसको लीगल गवर्नेंस आधारित गवर्नमेंट भी माना जाता है। इसका अपन सेकंड रूप है सोशल डेमोक्रेसी। अब हम सोशल डेमोक्रेसी के बारे में बात करते हैं। सोशल डेमोक्रेसी का मतलब होता है कि समाज के अंदर संपूर्ण रूप से समानता स्थापित होनी चाहिए। सभी व्यक्ति को बिना किसी भाषा, जाति, धर्म आदि के आधार पर उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। Social democracy is that there should no discrimination between the people in the context of creed, color, caste, religion, language, gender, wealth, birthplace, etc. And all the person should be regarded as equal in the form of an individual. It means सभी व्यक्ति को समाज में समानता का अधिकार प्राप्त होना चाहिए। किसी भी व्यक्ति के साथ उसकी जाति, धर्म, भाषा, लिंग आदि के आधार पर उसके साथ भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। यदि समाज में हमें सामाजिक प्रजातंत्र की स्थापना करनी है तो हमें चाहिए कि हमारे जो प्रैक्टिकल लाइफ है, उस प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर यदि किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म, जाति, भाषा आदि के आधार पर यदि उसको विशेषाधिकार प्राप्त है तो वो समाप्त कर दिए जाने चाहिए और सभी व्यक्ति को समाज में समानता का अधिकार प्राप्त होना चाहिए। थर्ड अपन इसका जो रूप पढ़ रहे हैं वो है इकोनॉमिक डेमोक्रेसी। इकोनॉमिक डेमोक्रेसी का मतलब है कि हमारे प्रजातंत्र के अंदर इसमें हमारे देश के आर्थिक सेक्टर का, इकोनॉमिक सेक्टर का इसके अंदर वर्णन किया गया है और इकोनॉमिक सेक्टर इसके अंदर अपन को ये पूरा का पूरा इसके अंदर वर्णन किया गया है। थर्ड, फोर्थ है इसका मोरल डेमोक्रेसी या इथिकल डेमोक्रेसी। जो इथिकल डेमोक्रेसी होती है, मोरल डेमोक्रेसी होती है, वो ह्यूमन वैल्यूज पर आधारित होती है। हमारे यहाँ सरकार का, डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट का जो आधार है वो ह्यूमन वैल्यूज को माना गया है। इसके अंदर फ्रीडम, इक्वलिटी, ब्रदरहुड आदि को शामिल किया गया है, क्योंकि ये तीनों एलिमेंट जो है हमारे समाज में एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट स्थापित करने के लिए बहुत ज़रूरी है। ब्रदरहुड है तो ब्रदरहुड मीन्स है कि equality among all is not possible without brotherhood and freedom is not possible without equality and brotherhood. इसलिए हमारे जो प्रजातांत्रिक सरकार की जो स्थापना है, वो उस इन तीनों सिद्धांतों पर आधारित है, ब्रदरहुड, इक्वलिटी एंड फ्रीडम, और इन तीनों को बराबर मान्यता प्रदान की गई।